हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके सामने जो पॉडकास्ट लेकर आए हैं, वह है एक महान दार्शनिक Dale Carnegie की पुस्तक चिंता छोड़ो सुख से जियो, episode वन। अतीत की भयावह सोच एवं भविष्य की कल्पना ही चिंता को उत्पन्न करती है। कल की तैयारी का सर्वश्रेष्ठ मार्ग यही है कि आज को बेहतर करें। हमारा कार्य यह देखना नहीं कि दूर धुंधल में क्या दिखाई देता है, बल्कि यह करना है जो हमारे सामने है। केवल वर्तमान में कैसे जिएँ। एक युवक ने कोई पुस्तक उठाई और इक्कीस शब्द पढ़े, ऐसे शब्द जिन्होंने उसके भविष्य पर गहरा असर डाला। यह मेडिकल का छात्र जनरल अस्पताल में था। उसे चिंता सता रही थी कि परीक्षा में कैसे पास होगा, डॉक्टरों की प्रैक्टिस कैसे शुरू करेगा, रोजगार कैसे चलाएगा। युवक ने इक्कीस शब्द पढ़े थे, उनकी सहायता से अपनी पीढ़ी का सर्वश्रेष्ठ डॉक्टर बना। उस युवक को आज हम सर विलियम्स ऑस्कर के नाम से जानते हैं। थॉमस कॉरियोले के 21 शब्दों ने उन्हें चिंता से मुक्त जीवन जीने में सहायता मिली। हमारा कार्य यह देखना नहीं है कि दूर धुंधल में क्या दिखाई देता है, बल्कि यह करना है जो हमारे सामने है। क्या डॉक्टर ऑल्सर के अनुसार हमें भविष्य की तैयारी नहीं करनी चाहिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। वह अपने इस भाषण में कह रहे थे कि कल की तैयारी के लिए सबसे बढ़िया तरीका है कि अपनी सारी बुद्धि और योग्यता और उत्साह आज के कार्य के तरी, को तरीके से करने में लगा दें। आने वाले कल का कोई विचार मत करो, क्योंकि कल अपना विचार खुद कर लेगा। आज का दिन ही आज की बुराइयों के लिए काफ़ी है। रॉबर्ट लुई स्टीवनसन ने लिखा है, बोझ कितना भी भारी हो, आदमी उसे रात तक उठा सकता है। कोई भी सूरज के डूबने तक प्रसन्न, धैर्य, प्रेम, शांति से जी सकता है और जीवन का सही अर्थ इसी तरह से जीना है। आगे इस पुस्तक में लेखक ने एक उदाहरण प्रस्तुत किया, मिसेज ई के। जीना सीखने से पहले ज़िंदगी से इतनी निराश हो चुकी थी कि उनके मन में आत्महत्या करने तक का विचार आया। आगे वे कहती हैं, एक दिन मैंने एक लेख पढ़ा जिसने मुझे निराशा से बाहर खींच लिया और ज़िंदा रहने का साहस दिया। मैं उस लेखक एक प्रे, प्रेरक कथन के प्रति हमेशा आभारी रहूँगी। वह कथन था, बुद्धिमान आदमी के लिए हर दिन एक नया जीवन होता है। कितनी अजीब है जीवन की यात्रा। स्टीफन लीकॉक ने लिखा है, बच्चा कहता है जब मैं बड़ा हो जाऊंगा, बड़ा होने पर कहता है जब मैं कमाने लगूंगा, जब कमाने लगता है तो कहता है जब मेरी शादी हो जाएगी, और जब शादी हो जाती है तो वह कहता है जब मैं रिटायर हो जाऊंगा, और पीछे मुड़कर अपने जीवन यात्रा को देखता है और उसे ठंडी हवा से सिहरन होती है। ना जाने कैसे उसने सब गंवा दिया और जीवन पीछे छूट गया। बहुत देर बाद समझ में आता है कि ज़िंदगी हर पल जीने के लिए होती है, इसलिए हमें हर दिन हर घंटे इसे जीना चाहिए। कहे क्यून का कथन है कि आने वाले कल का मुरब्बा बनाओ, बीते हुए कल का मुरब्बा डालो, पर आज का कभी मुरब्बा मत बनाओ। महान फ्रांसीसी दार्शनिक दार्शनिक मॉन्टेन लिखने में मेरी ज़िंदगी भयावह दुखों से भरी है, जिनमें से ज़्यादातर तो कभी आए ही नहीं। जो हो गया उसे स्वीकार कर लो, क्योंकि हो चुकी घटनाओं को स्वीकार करना ही किसी दुर्भाग्य के परिणामों से उबरने का पहला कदम है। डॉक्टर ऑनकिस करेल ने कहा, जो चिंता से लड़ना नहीं जानते वे जवानी में ही मर जाते हैं। आगे लेखक बहुत मुख्य बात कहते हैं, डर के कारण चिंता होती है, चिंता से तनाव पैदा होता है और आप नर्वस हो जाते हैं। इससे आपके आमाशय की तंत्रिकाओं प्रभावित हो जाती हैं और पेट में आमाशय रसों का प्रवाह असामान्य हो जाता है। अक्सर इसका परिणाम होता है आमाशय का अल्सर। नर्वस स्टमक ट्रबल पुस्तक के लेखक डॉक्टर जोसेफ एफ मांटिन्यू भी इसी तरह की बात कहते हैं। आप क्या खाते हैं इससे आमाशय का अल्सर नहीं होता, अल्सर तो आपको इसी चीज़ से होता है जो आपको खाए जा रही है। हिटलर के कैंपों में इस्तेमाल किया गया तरीका चीनी सैनिकों ने अपने कैदियों को टॉर्चर करने के लिए अपनाया। वो कैदियों के हाथ और पैर बांधकर उन्हें पानी की एक थैली के नीचे रख देते थे जो लगातार टप टप टपकती रहती है। दिन रात सिर पर लगातार टपकते ये पानी की बूंदें हथौड़े की आवाज़ की तरह बन जाती हैं और इंसानों को पागल कर देती हैं। चिंता पानी की लगातार टप टप की तरह है और चिंता की लगातार टप टप से इंसान अक्सर पागल हो सकता है और आत्महत्या कर सकता है। तो आइए इस पुस्तक के महत्वपूर्ण तथ्यों के संक्षेप में चर्चा करें। अगर आप चिंता से बचना चाहते हैं तो वही करें जो सर विलियम्स ऑस्कर ने वर्तमान में किया था। वर्तमान में एक दिन जिएँ, यानी डे टाइम कंपार्टमेंट में जिएँ। भविष्य की चिंता में ना घुलें, हर दिन सिर्फ सोने के समय तक जिएँ। खुद याद दिलाएँ कि आप स्वास्थ्य के संदर्भ में चिंता की कितनी ज़्यादा कीमत चुका रहे हैं। जो चिंता से लड़ना नहीं जानते वह जवानी में ही मर जाते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको इस पॉडकास्ट से अपने जीवन के बारे में कुछ नई प्रेरणा स्रोत मिलेंगे। आगे हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।